हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Tech Avi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। english typing सीखने की इस सीरीज़ का आज डे थ्री है या तीसरा दिन है। सो, अगर आपने डे वन और डे टू का काम पूरा कर लिया है तो आपको डे थ्री का काम करना है। अगर आपने डे वन और टू अभी तक देखा ही नहीं है तो उन सभी की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ से आप उन सभी वीडियोस को दोस्तों देख पाओगे, डे वन और डे टू को। सो, बात करते हैं डे थ्री की। तो आज आपको मैं कुछ वर्ड्स देने वाला हूँ जिससे जो आपकी होम रो है, होम रो में जितने भी कीज़ हैं सभी का यूज़ आप कर लोगे। उन सारे वर्ड्स में वही लेटर्स हैं जो आपके होम रो में होते हैं, ठीक है। तो मैं वर्ड्स वो टाइप कर रहा हूँ, आपको वो वर्ड्स कितनी बार टाइप करने हैं, कितने फॉन्ट साइज़ पर टाइप करने हैं और कितनी देर तक टाइप करने हैं, ये सब मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। सो वर्ड्स टाइप करना शुरू करते हैं। ऑल सेमीकॉलन सॉरी स्पेस, उसके बाद A S H semicolon space, ask semicolon space, add semicolon space, has semicolon space, had semicolon space. आप ये एक डायरी पर नोट कर लो, डे थ्री ऊपर हेडिंग डाल करके इसको आप नोट कर लो। हैड, उसके बाद sad semicolon space, lad semicolon space, cad semicolon space. अच्छा, अब आप कहोगे कि कैड तो कोई वर्ड होता नहीं है, तो दोस्तों कैड मैं जानता हूँ कोई वर्ड नहीं होता है, लेकिन आपको होम रो के कीज़ की प्रैक्टिस करनी है, तो इसीलिए मैं इस मैंने उन सभी लेटर्स से ऐसे कॉम्बिनेशंस वाले वर्ड बनाए हैं जिसमें केवल होम रो के कीज़ ही आए। तो यहाँ पर आप ये मत देखना कि ये स्पेलिंग गलत है, इसका इस, इसका तो कोई मतलब होता ही नहीं है। आप सिर्फ अभी प्रैक्टिस पर ध्यान दो कि मुझे होम रो की प्रैक्टिस करनी है। तो रैंडमली आप कोई भी की से आप एक वर्ड का निर्माण कर सकते हो, ठीक है। कैड, सी के ए डी। उसके बाद है L A S H semicolon space, gas semicolon space, glass semicolon space, और ग्लास के बाद jag semicolon space, fad semicolon space, dad semicolon space, Dalda, fall, glad, flags, Halda, dash, flash, lack, flask, kajal, जे जैकाल। अब दोस्तों जैकाल भी कोई शब्द नहीं होता है, एक जैकल होता है, एक जानवर का नाम होता है, उसमें भी सी आता है, ठीक है।
सो, आपका जो ये सारे जो वर्ड हैं इन सभी में आपकी जो होम रो की सारे कीज़ हैं वो आ जाते हैं, ठीक है। तो अब आपको ये वर्ड टाइप कैसे करना है, कितना फॉन्ट साइज़ आपको रखना है, ये मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं फॉन्ट साइज़ दोस्तों यहाँ से थोड़ा सा कम कर देता हूँ। आपको यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, you have to type at least, यानी कि कम से कम five lines of each word, ठीक है, क्लियर है। आपको हर शब्द की पाँच लाइन दोस्तों टाइप करना है। उसके बाद जब ये हो जाए उसके बाद आपको ऑल से शुरू करना है और जैकॉल तक टाइप करते हुए चले आना है। इस तरह से आपका एक सेट पूरा होगा। आप इसको एक पैराग्राफ मान करके इसको टाइप करोगे एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार और दस बार। आपको दस बार तक टाइप करना है। After that you have to type ten sets of given sorry given words, ठीक है। इन वर्ड्स को आपको एक पैराग्राफ मान करके इसके दस सेट टाइप कर रहे हैं। जब पांच लाइन आप हर शब्द की टाइप कर लोगे उसके बाद, ठीक है, जैसे ये लिखा हुआ है ऑल, तो ऑल की आपने पांच लाइन कर ली, ऐश की आपने पांच लाइन कर ली, इस तरह से आप सारे शब्दों की पांच लाइन कर लोगे। उसके बाद फिर आपको इसको एक पैराग्राफ मान करके टाइप करोगे। All semicolon space ash semicolon space ask semicolon space add semicolon space, इस तरह से आप जैकॉल तक करते हुए चले आओगे, ठीक है। इस तरह से करना है। अच्छा, अब इस अभी इसमें एक की बची हुई है, कौन सी की? से, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लिख दे रहा हूँ, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, जो आपके राइट हैंड की सबसे छोटी उंगली को आप जब राइट में मूव करते हो तो बनता है। इसके लिए मैं आपको एक वर्ड दे रहा हूँ, काजल, यहाँ पे ऊपर भी लिखा हुआ है। तो काजल की शुरुआत में सिंगल इन्वर्टेड कॉमा और काजल के एंड में सिंगल इन्वर्टेड कॉमा। ये करना कब है? जब आपके ये सारे वर्ड की पांच लाइन आप कर लोगे, उसके बाद आप इसके दस सेट कर लोगे, उसके बाद आपको ये करना है, ठीक है, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा काजल और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। उसके बाद आपको इस वर्ड की कम से कम दोस्तों बीस से तीस लाइन लिखनी है। मैं आप लिख दे रहा हूँ, एटलीस्ट टाइप ट्वेंटी लाइंस। अच्छा, अब ये तो बात हो गई। अच्छा, अब फॉन्ट साइज कितना रखना है, फॉन्ट साइज आप जान लो, Font size must be set on 14। आपको फॉन्ट साइज़ 14 पर करके ये सारा काम करना है, ठीक है। तो डे थ्री में आप जब ये सारा काम कर लोगे तो आपकी होम रो दोस्तों बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, ठीक है। पहले हर वर्ड की पाँच लाइन, उसके बाद इसको एक पैराग्राफ मानते हुए इसके दस सेट करने हैं। फॉन्ट साइज़ कितना रखना है, चौदह। उसके बाद ये जब ये सब हो जाए उसके बाद आपको ये सिंगल इन्वर्टेड कॉमा ओपन क्लो काजल और close, single inverted comma close, ये आपको इतना चीज़ लिखना है। इसको आपको कम से कम दोस्तों बीस लाइन करनी है। इसकी कितनी करनी है, बीस लाइन, चौदह फॉन्ट साइज़ करके, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही है, मिलेंगे अपने डे फोर में, तब तक के लिए थैंक यू।